बिस्मिल्लाहिरॉख्माईर्णी रहीम नहमद्हू और सल्ली अला रसुलिघ खरीम ये प्रब्लम डिफ्रेंशिल इक्वेशन के है और डिफ्रेंशिल इक्वेशन पेष्ट अफ्रेस्ट और फिस्ट इग्री चेप्टर से क्योंकि यहां पर जो डिफिरेंशीन के जा यह की बार है अगर हम यहां से डिक्स से डिवाइट करें और में डिवाइड दी एक्स मिलेगा एक या डिफरेंसेशन है और उसकी होल पाबर भी बन होगी इसलिए इसका ऑर्डर भी मननें तो ऐसी प्रफिलम को हम सौज हुब करते हैं तो कोसीज यह करते हैं कि यहां पर जो इत्राइबलें सेपरेट हो जाए प्राल्बम इस तरीके से लिखेंग है यह वेलु जो इन्हें पिल्ट ब्रावलम है यह में इनीशिल वेलु दे रखें इनीशिल बेलु प्रावलम है ये तो पहले था इसे से फोकेश करना होगा कि यह डिफ्रेंशिल इकेशन कैसे स्वाल हो जब स्वाल हो जाएगा सुलिशन आ जाएगा तो उसमें यह फर्स्ट और का था डिफ्रेंशिल इकेशन तो एक इसके differential equation इस जो हमें differential equation दे रखा है वो इस तरीके से है एक्स इतो दी पावर x square plus y square dx plus y into e to the power x square plus y square plus 1 dy is equal to 0 तो सबसे पहले था हम इस ब्रेकेट को ओपिन करेंगे y का दस दी य को दस इन दोनों टर्म में multiply होजाएगा first term को as it click दीजिए x e to the power x square plus y square dx plus y to the power x square plus y square dy plus y dy is equal to 0 अब में इन दो नो टर्म में से common लेने चाहिए e to the power x square plus y square गोना में common दे लेंगे तो कुछ चीजिया मैं समझ में आ जाएंगी बचेगा x dx और यहां पर ब्लस का डी वाई और यह मिलेगा इतना यह common ले लिया तो उसके बाद में बचेगा यह भाई भी बचेगा y dy यहां पर हमको हमारा बचा हुआ है और प्लस का y dy is equal to zero तो अगर हम इसमें डी वाई से होल इक्वेशन को डिवाइड करते हैं तो हमें थोड़ा समझना और आसान हो जाएगा यहां पर हम पूरी एक्वेशन को जैसे अभी हमने बोला कि डी वाई से डिवाइड कर लेंगे ऐसा करने से हमें एक ही भार वैलू रखना होगी डी एक्स अपान डी वाई की अगर हम जैसे डी एक्स डिवाइड करते हैं तो दो बार हमें उसे प्रावलम आती हमारे लिए डी वाई वाई वर डी एक इंदर यहां पर दो जगा पर और फिर उसको सॉल करना थोड़ा सा मुस्किल होता तो इसलिए हमने होने पूर één को डी वाई से डीवाइड करेंगे तो मैं लेगा यूर्य इन फैक्टर एक्स स्क्राइब लस य स्क्रायाइप की पापर में यह जब हमने डी आसी डिवाइड किया तो एक से डी एकी स्वाधénergie मिलेग ड् keincl लोगे ओनली वाई बचेगा ऐसे डिवाइसी डिवाइट करेंगा ओनली वाई बचेगा इस इकल टू जीरो अब यह हम यहां पर इस तरीके से एक dependent variable जो कि यहां पर X है उसकी जगह पर दो सा dependent variable को introduce करने वाले हैं यह यह जो X square plus Y square है अगर हम इसको एक निया variable भी मान लें और पूरे और यहां पर डी एक्स ओवर डी वाई की वालू को इस रिलेशन से फाइंड करके यहां पर equation में पूट करते हैं तो मारा equation reduce हो जाएगा और आसानी से सेपरेट हो जाएगा क्योंकि यह इस इस इक्रेशन से हम एक्स ओवाई को सेपरेट करना इंपॉसिबल है तो बिना सेपरेट की वे साल नहीं होगा तो एक नया वेरीबल हमने भी ले लिया अगर हम इसको वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसीट करते हैं तो यह हो जाए इसान का वाई के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंस हो जाएगा राइथ हर्टम 8 साइच में वी का डिफ्रेंसेशन हो जाएगा डीवी ओवर डीवाई अब यहां यहां से हम यह वैलू फांड कर सकते है एक्स स्टेट इंश वर की य की सवाइं दस करते हैं वह पूरे हम देखन प्रिमी भी बिन गया तो यह पूरी वैलो में हम यहां से इतनी में लगई तो इस तरीके से यह जो damping नमारा अधाा लाश में इसको को हम नावन डालने तो यह मेर मालो हम पुट कर दें लेड कले यहांस्न मेल लिगदें फिल्ट इडिंग लिए बैलो तो में सकेंगे हम किसमें रखने हैं इंडिकेशन नॉमबर वन में यह वैलू पुटिंग इस वैलू इंडिकेशन वन तो यह वैलू हमें मिल दाएगी एट दी पावर एक स्कार ब्लस वाइज स्कार की जगा पर हमें एक नया डिपेंडेंट वैडिविल लगना है और यह पूरा यह रेकेट लिए पर और अब डिपेंडेंडेंट वैरिविल भी वाइंडेंडेंडेंट वैडिविल एक्स वाइब को सेपरेट कर सकते हैं पहले जिस तरम को दर ले जाए तो इती पावर वी इंटो वन अपन टू डी वी अपन डी वाई यह माइनस का वाई हो जाएगा और फिर वी जैना अडिक और दूँखे वे तरफ कर लेंगे डी वी के साथ में और दो से साध्में डी वाई वाले टर्म कर लेंगे कि उसके लिए को फिजतिए एधि पावर वी डीवी को फोलगते हैं और यहां परतू बदाटें में टीवाई को भी वी ढूरी यजिन ना चाहिएब क्लिकाइशन दो कोट पे कुए सबल करना है तो क्वह हम छोगा पाव हमें इंटिगेस्ट करना होगा लुए कि कि इंटी इंटिगेटिगे करना है क्लेक्स Mexican पहले से यहां पर बता है कि अच्राइब हो रहा है और यह माँंस तू व्यक्ती तैब डिय उटेच हो रा Лए ल ही कि रेस्पक्स आप भी हो जाएगा –2 नटू है कॉंस्टे सब्सक्राहर ले ने सिर्वारी बचे पाब rice की वन और integrate जब करते हैं तो पाबर जितनी होती है उसमें से एक एड़ हो जाता है वही पाबर अपान में आ जाती है और जोकि हम integrate कर रहे हैं पर्स्ट और का डिफ्रेंस इलिगेशन था तो एक arbitrary constant आ जाएगा उस constant को C जोड़ देंगे अब integration करते हैं तो integration constant है आप सुरुआ से ही जोड़ते हुए लिया इसको integration consistency add कर लेंगे तो एड़ी पाबर भी जोगे अपना काम कर चुगा है तो इसलिए वापस कर दें वी की वैलू थी जो मनें देखन गीविंड डिफरेंस इलिकेशन का जनरल सुलिशन आ चुका है चाहब तो आप इसको टर्म को प्लस करना है तो राइट हैं साइट से लिए फ्रेंट साइड में दिया वाइवाइस को प्लस का आगया डिफार इफार शायं पोजिटीव और प्लस ई टुटीव पाब हैं